दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आप सबका हमारे चैनल में और आज हम बात करने वाले हैं निफ्टी और बैंक निफ्टी के बारे में, स्विंग ब्रेकआउट यानी मोमेंटम स्टॉक्स के बारे में, स्टॉक ऑप्शंस के बारे में, मंडे को जो ओपनिंग होने वाला है उसके बारे में, और जो ऑप्शन बायर से या सेलर से तो उनका पैसा कहाँ पे डबल होगा, कहाँ पे उनको प्रॉफिट मिलेगा, क्या रेंज रहेगा, क्या बड़ा ब्रेकआउट रहेगा, छोटा ब्रेकआउट रहेगा, सारी चीज़ों के बारे में बात करेंगे। और उसके अलावा मैं कुछ सेक्टर के बारे में भी आज बात करने वाला हूँ। ऐसे सेक्टर जो पहले बहुत रैली दिए थे लेकिन अभी कंसोलिडेशन में, तो वहाँ पे कौन सा लेवल है जहाँ पे आपको बाय करना चाहिए, क्या आपको अभी ऐड करना चाहिए या थोड़ा और वेट करना चाहिए। जैसे आईटी, केमिकल, केमिकल तो निफ्टी आईटी जैसे वैसे केमिकल नहीं है, बट मैं केमिकल स्टॉक्स को सामने रख के आपको बता सकता हूँ कि एग्जैक्टली वहाँ पे क्या हो रहा है। उसके अलावा अगर आप देखोगे तो फार्मा में आपको कोई भी अपसाइड नहीं दिख रहा है। ये पहले अभी बैंक में आपको दिख रहा है, उसके अलावा ऑटो में आपको दिख रहा है, मेटल में भी रैली आई थी, लेकिन कोरोना में जो रैली आई थी उसके बाद फार्मा में कोई अपसाइड नहीं आई, तो उसके बारे में बात करेंगे। और तीसरा सेक्टर जिसके बारे में बात करूंगा वो है निफ्टी रियल एस्टेट। तो दोस्तों एक ही वीडियो में आपको कई सारी चीज़ें मिलेगी, लेकिन अगर आप वीडियो को पूरा देखेंगे और स्किप नहीं करेंगे तो ही आपको वो समझ में आएगा। अगर मैं आपसे कहूँ कि kal market बुलिश रहेगा लेकिन ये कंडीशन रहेगा, यहाँ पे बाय करना, और आधा अधूरा इन्फॉर्मेशन अगर आपने ले लिया तो आपको लॉस हो जाएगा। इसलिए मैं चाहता हूँ कि आप वीडियो को पूरा देखें, ध्यान से समझें, और जो स्टॉक मैं दे रहा हूँ आपको मोमेंटम स्टॉक्स, वहाँ पे शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म दोनों का व्यू मैं बताऊंगा कि लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट करना है तो कौन से स्टॉक में करना है। दोस्तों शुरुआत करने से पहले अगर आप चैनल पे नए या फिर आप चैनल को शेयर करने वाले हैं तो कर दीजिए, अगर आपको वीडियो पसंद आते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए। और उसके अलावा अगर आप हमारे Telegram channel से नहीं जुड़े तो आज जुड़ जाइए, क्योंकि काफ़ी सारे कॉल, काफ़ी सारे लेवल्स, काफ़ी सारे मैसेजेस मैं यहाँ पे डालते रहता हूँ। जैसे अगर आप यहाँ पे देखोगे तो ट्यूसडे को मैंने एक फ़ोटो डाला था और उसके बाद मैंने एक्सप्लेन भी किया था लेवल्स के साथ, व्यू, ओपनिंग, सब कुछ। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो एक जो बड़ा ग्रीन कैंडल है उसके अंदर लगातार चार कैंडल है और आई थिंक पांचवा कैंडल भी इसके अंदर ही बन गया था, थोड़ा सा नीचे। तो ऐसे में जो पहले जो बड़ा कैंडल बना हुआ है वो ब्रेक नहीं हो रहा था। So it was clearly simple कि जब तक ये रेंज ब्रेक नहीं होता, बड़ा रेंज, तब तक आपको कोई भी बड़ा मूवमेंट नहीं मिलेगा। You will be trapped because market will be range bound. So यहाँ पे अगर आप ऑप्शन बायर हो तो फिर आपको ये ध्यान रखना होगा कि आपको कोई भी वन वे मूवमेंट नहीं मिलने वाला। Even if market is bullish still वहाँ पे जो वो कंसोलिडेट हो रहा था, और उसके बाद अगला जो कैंडल बना था वो भी इनसाइड ही बना था। लेकिन अभी अगर आप देखोगे तो ऊपर का लाइन आपको सत्रह सात सौ पचास दिखेगा। जैसे यहाँ पे अगर आप देखोगे तो ये लाइन है सत्रह सात सौ पचास, नीचे का लाइन है सत्रह चार सौ। तो दोनों में से एक रेंज को ब्रेक करना था और अभी जो हमें क्लोजिंग मिला हुआ है निफ्टी में वो है सत्रह आठ सौ तैंतीस का। इसका मतलब ये कि हमने इस रेंज को ब्रेक कर दिया है।
और इसलिए दोस्तों मेरा ये मानना है कि अगर आपके मन में ये क्लियर हो, यानी जब आपके ट्रेडिंग प्लान में ये क्लियर हो कि एग्जैक्टली आप क्या करने वाले हो, मार्केट बुलिश है या बेरिश है, एग्जैक्टली कहाँ पे ब्रेकआउट है, तो ट्रेड करना बहुत ही सिंपल हो जाता है। लेकिन अगर आप ये सोच के जा रहे हो कि कल मार्केट बुलिश ही रहेगा क्योंकि मार्केट में पहले ग्रीन कैंडल बना हुआ है, तो ये जो दो रेड कैंडल बने उस वक्त आप फंस जाओगे। कई सारे टीवी चैनल की अगर आप बात सुनोगे या फिर टेलीग्राम पे या कहीं पे भी, तो वो आपसे कहेंगे कि चालीस हज़ार और निफ्टी में अठारह पाँच सौ तो आने ही वाला है। और ये तब कहेंगे जब यहाँ पे ऑलरेडी एक ग्रीन कैंडल बना हुआ है। लेकिन मैं बता दूं उसके पहले भी अगर आप देखोगे तो तीन रेड कैंडल, रेड कैंडल है, उसके बाद एक रेड कैंडल है, एक डोजी कैंडल बना हुआ है, उसके बाद एक ग्रीन कैंडल जिसने पिछले दिन का हाई ब्रेक कर दिया, लेकिन उसके बाद फिर से एक रेड कैंडल बना और फिर से अगर आप देखोगे तो आगे एक और रेड कैंडल है और उसके बाद फ्राइडे को फाइनली इसने ब्रेकआउट दिया। सेम केस है बैंक निफ्टी में भी, ये एक एक कैंडल एक एक वीक का है, लेकिन अगर आप देखोगे तो लगभग दो वीक तक ये कंसोलिडेशन में था और उसके बाद ये जो वीक बना है वहाँ पे भी फ्राइडे में यानी एक दिन पहले रैली आई थी, उसके पहले अगर आप देखोगे तो डेली इतना रैली नहीं आया था। इवन थर्सडे जो था एक्सपायरी का दिन वो भी रेंज बाउंड था। तो इसलिए मेरा मानना ये दोस्तों कि माइंडसेट के साथ मत जाइए, एक बार अगर आप लेवल्स के साथ जाके देखेंगे तो बिलीव मी आपको वो चेंज भी दिखेगा, आपका एक प्लान भी बनेगा और उस लेवल के लिए जो आप इंतज़ार कर रहे हो उसकी वजह से आपका पैसा भी बनेगा। अदरवाइज आप ओवर ट्रेडिंग करोगे तो आपका लॉस हो जाएगा और आपको कहीं भी कोई भी मूवमेंट नहीं मिलेगा। दोस्तों इस तरह के लेवल्स के अलावा अगर आपको कॉल्स भी चाहिए तो आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं। ये एक ऐसा ऑफर है जो आपने पहले कभी नहीं देखा होगा किसी भी ट्रेडिंग चैनल में, बिलीव मी, और वही ऑफर मैं आपके सामने लेकर आया हूँ। तीन मंथ के ऊपर अगर कोई भी सब्सक्रिप्शन आप लेते हो, even if it just one time, तो वहाँ पे आपको लाइफ टाइम एक्सेस मिलेगा इन्वेस्टमेंट के पीक में। इन्वेस्टमेंट में हमने अंबुजा सीमेंट को दिया था 400 पे। अंबुजा सीमेंट पे अभी पूरी दुनिया बुलिश है, लेकिन हमने जो दिया था वो बहुत पहले दिया था और उसके बाद 450 का टारगेट दिया था। अंबुजा सीमेंट 472 पे आ चुका है। मैंने गोदरेज प्रॉपर्टीज़ भी दिया था जिसको कोई टच नहीं कर रहा था, लेकिन वहाँ से 100 पॉइंट अपसाइड आ चुका है। टाटा पावर मैंने दिया था दो सौ, दो सौ दस रुपीज़ पे, वो अभी 240 तक आ गया है। और ये एक सेपरेट ब्रेकआउट है जिसके आज हम बात करेंगे, तो वहाँ से वो और भी आगे जाएगा। कैनफिन होम्स मैंने दिया था, ये मैंने यूट्यूब पे बाद में दिया था, मैंने पहले इस इन्वेस्टमेंट के ग्रुप में दिया था, जहाँ पे अभी दोबारा एक अपसाइड आया और एक ब्रेकआउट भी है। तो ये जो सब्सक्रिप्शन है ये आप चूज़ कर सकते हो, ये काफ़ी ज़्यादा डिमांड में भी है, फुल भी हो रहा है और अगर आप परफॉर्मेंस देखना चाहते हो तो आप इसी चैनल को ज्वाइन करके देख सकते हो। शुरुआत करेंगे निफ्टी के साथ। दोस्तों निफ्टी के बारे में अगर आप देखोगे तो आपको कई सारे अलग-अलग चार्ट दिखेंगे, इकीमोचू, सॉरी इचिमोकू वाला एक पैटर्न दिखेगा, या फिर कोई ट्रेंड लाइंस दिखेंगे, या फिर कई सारे ड्राइंग्स दिखेंगे जो काफ़ी कंफ्यूजिंग भी होते हैं और समझने में भी दिक्कत आती है। लेकिन अगर आप यहाँ पे देखोगे तो मैंने ज़्यादा कुछ खराबी नहीं की है चार्ट में, एक सिंपल दो लाइन मैंने ड्रॉ किया था, फोर लाइन्स एक्चुअली। यहाँ पे मैंने एक सपोर्ट टू ड्रॉ किया था और मैंने एक उस लाइन में कहा था कि हम वहाँ पे बाय करेंगे, और ये पंद्रह दो सौ इसलिए मेरा लॉजिक था क्योंकि यहाँ पे हमने बहुत ज़्यादा टाइम स्पेंड किया था। तो जो हमारा पहले रेजिस्टेंस था वही हमारा सपोर्ट बन गया था। तो यहाँ पे हमने एग्रेसिवली बाय किया था, जिसके मैसेज, जिसके स्टॉक्स के नाम सब कुछ मैं आपके साथ पहले भी शेयर कर चुका हूँ। और उसी पंद्रह दो सौ से हम लगभग सत्रह आठ सौ पे आ चुके हैं। तो मैं ये कह सकता हूँ कि लगभग तीन हज़ार पॉइंट के रैली की तरफ हम बढ़ रहे हैं। और यहाँ पे अगर आप देखोगे तो मैंने यहाँ पे दो लाइन ड्रॉ किया है, एक है सोलह नौ सौ सत्रह हज़ार का लाइन, जहाँ पे हमने अभी के लिए बेस बनाया हुआ है। तो जो पहले रेजिस्टेंस था वो हमारा बॉटम बन रहा है इस वक्त, क्योंकि ये अगर ब्रेक हो गया सोलह नौ सौ और सत्रह हज़ार वाला लेवल, तो मार्केट फिर से पंद्रह दो सौ तक भी जा सकता है। ये मेरा व्यू था। और मैंने ये भी कहा था कि अगर वो ब्रेक नहीं होता है, सोलह नौ सौ अगर ब्रेक नहीं होता है, तो यहाँ से हम ऑल टाइम हाई की तरफ जा रहे हैं। ये मैंने कहा था पिछले महीने में, I think around twenty fifth August के आसपास मैंने यूट्यूब में भी कहा था। और ऊपर के साइड मेरा लाइन बी, ये पिछले तीन चार महीने से आपको यही चार्ट दिखेगा, ये लाइन चेंज नहीं हुए। ये लाइन था सत्रह आठ सौ पचास और अठारह हज़ार। और अगर आप देखोगे अभी के लिए तो एग्जैक्टली वही रेजिस्टेंस है जो निफ्टी बहुत दिनों से ब्रेक नहीं कर पा रहा था, सत्रह आठ सौ पचास वाला जोन, और फाइनली हमने उसे ब्रेक कर दिया। यहाँ पे ऑलरेडी ब्रेकआउट आने के बाद, इसको ब्रेक करने के बाद भी हम नीचे आ गए और यहाँ पे कंसोलिडेट कर रहे हैं। तो ये वही लेवल है सत्रह आठ सौ पचास वाला जिसकी मैं बात कर रहा हूँ। अब अगर आप देखोगे दोस्तों तो मेरा ये मानना है कि अभी के लिए निफ्टी में एक सेपरेट ब्रेकआउट आ चुका है और यहाँ पे मुझे लगता है ये ब्रेकआउट शायद रिटेस्ट हो सकता है, थोड़ा सा हम नीचे आएंगे, लेकिन उसके अलावा मुझे ऐसा लगता है कि दिवाली या फिर उसके पहले यानी आने वाले एक या दो महीने में हम ऑल टाइम हाई की तरफ इजीली जा सकते हैं। लेकिन मेरा जो स्टॉप लॉस रहेगा वो रहेगा सत्रह सात सौ का। ये मैं ऑल टाइम हाई की बात कर रहा हूँ, अभी तक मैंने लेवल्स नहीं दिए। ये ऑल टाइम हाई का व्यू मेरा पहले भी था, जब मैंने ये कहा था कि हम सोलह आठ सौ को सेफ रखेंगे, जब हम सत्रह दो सौ पे थे। अभी हम आ चुके हैं सत्रह नौ सौ पे। बीच में हमने गिरावट भी दिखाई, लेकिन हमने सोलह आठ सौ को ब्रेक नहीं किया। इसलिए मेरा ये मानना है दोस्तों कि अभी के लिए सत्रह सात सौ मेरा इमीडिएट सपोर्ट है, लेकिन सत्रह सात सौ अगर ब्रेक हो जाता है तो भी हम सत्रह पाँच सौ, सत्रह तीन सौ तक आ सकते हैं और फिर से बाउंस कर सकते हैं, जो हमने पहले किया था। लेकिन वहाँ से मुझे लगता है जो अभी बाउंस आया है, जो अभी बाइंग आई है, मुझे लगता है कि हम ऑल टाइम हाई की तरफ जा सकते हैं। बीच में सिर्फ एक ही हर्डल है अठारह हज़ार का। ये मैं आपको ओवरऑल व्यू बता रहा हूँ, उसके बाद मैं आपको लेवल्स भी बताऊंगा। बैंक निफ्टी की अगर मैं बात करूँ तो बैंक निफ्टी ज़्यादा स्ट्रांग है। इनफैक्ट जब गिरावट भी आई थी तब मैंने कहा था कि निफ्टी बैंक निफ्टी से कम वीक है, क्योंकि इसने ऑलरेडी ब्रेकआउट दे दिया है। निफ्टी में ब्रेकआउट आने वाला था। ये देखिए, ये जो ब्रेकआउट आप देख रहे हैं, ये जो ट्रेंड लाइन इसने ब्रेक किया था, ये इसने ऑलरेडी किया था अठारह जुलाई को। उसके बाद यहाँ पे आज इसने दोबारा एक ब्रेकआउट दिया है और इसमें कोई डाउट नहीं दोस्तों कि बैंक निफ्टी पहले ऑल टाइम हाई की तरफ जाएगा और इसमें ICICI bank, Kotak bank, SBI जैसे स्टॉक कंट्रीब्यूट करेंगे। एसबीआई जिसका कोई बड़ा हिस्ट्री नहीं है वन वे रैली का, मुझे लगता है अभी ये रैली आ सकता है। ये पॉइंट हमने 350, 370 पे देखा था जब उसने ब्रेकआउट दिया था। उसके बाद एसबीआई जो है वो 500 पे चला गया और अभी दोबारा वो उसी तरफ जा रहा है। मैं उसकी बात करूंगा, उसके बारे में भी हम एनालिसिस करेंगे।
अब मैं बात करूंगा ऑप्शन लेवल्स के बारे में। दोस्तों आपके सामने कई सारे इश्यूज रहेंगे, जैसे चाइना ताइवान का इशू हो या फिर कोई आ, कोई और इशू हो, इन्फ्लेशन का हो, डाउ जोन्स का हो या डॉलर का हो। लेकिन मेरा ये मानना है कि अगर मैं सिर्फ इंडियन मार्केट की बात करूँ तो मुझे लगता है कि यहाँ से ऊपर जाने में इसको कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। जो भी डीप आएगा वो बाय हो जाएगा। अभी के लिए अगर मैं बात करूँ तो मेरा ये मानना है कि सत्रह आठ सौ पचपन जो है वहाँ पे मेरा एक हर्डल है। अगर ये क्रॉस हो जाता है तो फिर यहाँ से आप सत्रह आठ सौ पचास का सी बाय कर सकते हो और उसके बाद मेरा टारगेट होगा सत्रह नौ सौ पचास, उसके बाद अठारह हज़ार और उसके बाद मेरा टारगेट होगा यहाँ से अठारह हज़ार तीन सौ पचास का। दोस्तों यहाँ से अठारह हज़ार को अगर हम ब्रेक करते हैं साइकोलॉजिकल लेवल, तो वहाँ पे आपको एक रिएक्शन देखने को मिलेगा। एक ऐसा रिएक्शन जो निफ्टी में चालीस हज़ार के बाद आया था, वहाँ से तुरंत हम तीन सौ चार सौ पॉइंट ऊपर चले गए, एक थोड़ा सा पॉइंट गैप अप में और उसके बाद एक रैली आ गया। तो एग्जैक्टली सेम केस हो सकता है जब हम अठारह हज़ार को ब्रेक करेंगे। पी आपको कब बाय करना है, आपको शॉर्ट कब जाना है, तो ये थोड़ा सा अभी रिस्की मामला होगा। लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि जो लेवल सत्रह सात सौ पचास हमने ब्रेक किया, वही लेवल अगर हम नीचे के साइड तोड़ देते तो थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग आपको देखने को मिलेगा। इसलिए मुझे ऐसा लगता है कि सत्रह सात सौ चालीस अगर टूट जाता है तो फिर आप यहाँ पे सत्रह सात सौ पचास का पी बाय कर सकते हो और यहाँ से मेरा टारगेट होगा सत्रह हज़ार छः सौ पचास, सत्रह हज़ार पाँच सौ का। सत्रह पाँच सौ, सत्रह चार सौ पे आपको एक सपोर्ट दिखेगा, लेकिन अगर वो भी ब्रेक हो जाता है तो हम सत्रह तीन सौ तक जा सकते हैं। दोस्तों मैंने जो 500 पॉइंट का टारगेट है, ऑल टाइम हाई की बात की, 500 पॉइंट के टारगेट की बात की, लेकिन मेरा व्यू अभी भी वही है। सत्रह चार सौ पचास के नीचे अगर हम जाते हैं तो सत्रह हज़ार सोलह आठ सौ तक हम जा सकते हैं। एक रिएक्शन भी आपको देखने को मिलेगा 200-300 पॉइंट का, लेकिन अठारह हज़ार को अगर हम ब्रेक करते हैं तो यहाँ से हम 200, 300, 400 पॉइंट ऊपर जा सकते हैं ऑल टाइम हाई के नज़दीक। मुझे लगता है कि अठारह एक सौ पचपन मैंने इसलिए चूज़ किया है क्योंकि ये हमारा पहले एक स्विंग हाई था, तो ये अगर ब्रेक हो जाता है तो इसका मतलब ये, यहाँ पे अगर आप देखोगे तो आपको दिखेगा, ये देखिए यहाँ पे ये जो लाइन आप देख रहे हैं जो मैंने अभी ड्रॉ किया, ये आता है लगभग अठारह एक सौ पचास के आसपास। ये हमारा जो हाई है वो बना था 28 मार्च 2022 को। इसलिए मेरा ये मानना है कि ये जब ब्रेक हो जाएगा तो आपको एक अपसाइड देखने को मिलेगा और मेरा ये मानना है कि 200-300 पॉइंट का अपसाइड आ सकता है इमीडिएटली। बैंक निफ्टी की अगर मैं बात करूँ तो उसमें मुझे ऐसा लगता है कि ऑलरेडी ब्रेकआउट आ चुका है, तो थोड़ा सा शॉर्ट करते वक्त आपको थोड़ा कॉशियस रहना पड़ेगा। इनफैक्ट मैं शॉर्ट करने की सलाह नहीं दूंगा, मैं डिप में बाय करने की सलाह दूंगा। लेकिन मैंने आपसे एक चार्ट शेयर किया था, अगर आपको याद होगा, और वहाँ पे मैंने कहा था कि मेरा एक दोस्त है जो मुझे ये कहता है कि यहाँ पे हमें थोड़ा सा कॉशियस रहना पड़ेगा, थोड़ा सा डिप के लिए वेट करना पड़ेगा, और उस दोस्त का नाम है बॉलिंजर बैंड। ये देखिए यहाँ पे जो ये बैंड के बाहर ये कैंडल चला गया है, ये मुझे ऐसा लगता है कि थोड़ा सा कंसोलिडेट करेगा और उसके बाद रैली देगा या फिर ये थोड़ा सा नीचे आएगा, ये मेरा मानना है। और ये कैंडल है चालीस हज़ार पचास पे और अभी हम पहुंच गए चालीस हज़ार चार सौ पे। तो आने वाले दो तीन दिनों में हो सकता है जो लॉन्ग गए ब्लाइंडली वो ऑप्शन बायर ट्रैप हो सकते, ये समझ के कि यहाँ से मार्केट नीचे आएगा। इनफैक्ट वहाँ पे सिर्फ कंसोलिडेशन होगा, थोड़ा सा डीप आएगा और उसके बाद हम दोबारा ऊपर जाएंगे। अभी के लिए अगर मैं आपसे कहूँ कि आपको सी बाय करना है तो सबसे पहला जो मेरा इमीडिएट रेजिस्टेंस है वो है चालीस पाँच सौ पचास का। अगर ये ब्रेक हो जाता है तो कोई डाउट नहीं कि हम चालीस पाँच सौ का सी लेंगे और वहाँ से आपको सौ दो सौ पॉइंट का एक मूवमेंट मिल जाएगा। वो आता है चालीस छः सौ पचास, उसके बाद चालीस आठ सौ पचास और अभी के लिए मैं इकतालीस हज़ार की बात नहीं करूँगा, मुझे लगता है यहाँ पे हम जाएंगे उसके बाद हम रिव्यू करेंगे। लेकिन अगर आपको शॉर्ट जाना है तो फिर मैं आपसे कहूँगा कि यहाँ पे आपको थोड़ा सा कॉशियस रहना पड़ेगा, क्योंकि जो रैली हमने देखी है उसके बाद मुझे लगता है कि डिप को बाय करना बेटर है देन उसे शॉर्ट करना। लेकिन अगर आप शॉर्ट करना चाहते हो तो आपको थोड़ा सा क्विक रहना होगा। दोस्तों चालीस दो सौ तीस अगर ब्रेक हो जाता है तो मुझे ऐसा लगता है कि हम चालीस एक सौ पचास या चालीस हज़ार तक आ सकते हैं। हालांकि चालीस दो सौ जो है वही ब्रेकआउट रिटेस्ट करने का पॉइंट है और वहाँ पे कंसोलिडेशन हो सकता है। लेकिन अगर ये कंफर्टेबली ब्रेक हो जाता है, फाइव टेन मिनट का कैंडल इसके नीचे चला जाता है, तो हो सकता है हम पचास सौ पॉइंट थोड़ा और नीचे आएंगे और उसके बाद आपको शायद वहाँ पे मौका मिलेगा। बात करूंगा बड़े रेंज की तो मुझे ऐसा लगता है कि चालीस हज़ार पचास मेरा रेंज था जो मैं पिछले एक दो हफ्ते से आपको दे रहा हूँ, हर वीडियो में इसकी बात कर रहा हूँ, टेलीग्राम पे मैसेज भी डाल रहा हूँ। वो चालीस हज़ार का लेवल क्यों इंपॉर्टेंट है और वो सच में इंपॉर्टेंट है वो इसलिए क्योंकि उसको ब्रेक करने के बाद तीन सौ चार सौ पॉइंट का इमीडिएट रैली आ गया एक ही दिन में, इसलिए ये लेवल इंपॉर्टेंट होते। यहाँ पे हो सकता है आपको हज़ार की जगह बारह सौ, आठ सौ, सात सौ पॉइंट के भी टारगेट मिले, लेकिन जब ये ब्रेक हो जाएंगे तो वहाँ पे पूरी तरह से आपको एक रिएक्शन आते हुए दिखेगा, मोमेंटम आते हुए दिखेगा, जिसको आप ट्रेड कर सकते हो। इसके अलावा ओपनिंग के अगर बारे में बात करूं मैं तो उसके मुझे ऐसा लगता है कि ऑब्वियसली इंडियन मार्केट के हिसाब से तो हम बुलिश है, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि दो तीन दिन कंसोलिडेशन फॉलो हो सकता है। सो एक माइल्ड गैप अप हो सकता है तीस चालीस पॉइंट का, अनलेस कि कोई क्रूड में गिरावट आ जाए तो या फिर कोई डॉलर में गिरावट आ जाए जिससे बैंक को फ़ायदा हो। लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि यहाँ पे एक चालीस पचास पॉइंट का गैप अप संभव है। लेकिन अगर मान लीजिए जस्ट इन केस, जो कि मुझे लगता है कि एक पाँच या दस परसेंट की पॉसिबिलिटी है, अगर हेवी गैप डाउन हो जाता है because of US market and ninety one dollar का जो प्राइस अभी चल रहा है, तो वो पूरा गैप डाउन इमीडिएटली बाय हो जाएगा। तो वहाँ पे आपको सी लेने का मौका होगा अगर हम अस्सी सौ पॉइंट नीचे खुलते हैं तो।
दोस्तों, इससे पहले कि मैं बात करूं सेक्टर और आज के स्टॉक्स के बारे में, आपको याद होगा मैंने ये स्टॉक आपको दिया था और ये ब्रेकआउट का जो वॉल्यूम है उसके हिसाब से मैंने स्टॉक दिया था। मैंने कहा था ये मेरा काफ़ी फेवरेट स्टॉक नहीं है, ऑल टाइम फेवरेट वगैरह ऐसा कुछ नहीं है, लेकिन फिर भी इसका जो ब्रेकआउट है वो टेक्स्ट बुक वाला ब्रेकआउट है, क्योंकि यहाँ पे वॉल्यूम बहुत ज़बरदस्त है और ये ट्रेंड लाइन ब्रेकआउट है। टारगेट 170 180 तक आता है। ये मैंने दिया था 125 पे, अभी चल रहा है 140 के आसपास। शॉर्ट टर्म आपका जो भी व्यू हो आप वहाँ पे आप बुक कर सकते हो। अब बात करेंगे अगर हम आईटी के बारे में, तो मेरा ये मानना है दोस्तों फाइनली निफ्टी आईटी एक सपोर्ट पे आ चुका है अभी के लिए, और ये जो सपोर्ट है इसको ब्रेक करने के लिए निफ्टी आईटी को 14 दिसंबर से लेके 31 मई तक का टाइम लगा था 2021 में, हम उस लेवल पे आ चुके। तो ये जो लेवल है ये निफ्टी में भी हमने देखा था, जो 15,200 वाला लेवल था, कंसोलिडेशन बहुत ज़्यादा हुआ, लेकिन वहीं से हमने रिवर्सल दिया 15,200। मुझे लगता है यहाँ से हो सकता है निफ्टी आईटी आपको एक रिवर्सल देते हुए दिखे, लेकिन ये रिवर्सल कंफर्म तब हो जाएगा जब हम 30,000 के ऊपर सस्टेन करेंगे। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो 28,900 के आसपास हमारा वीकली 20 EMA है, लेकिन ये जो लाइन आपको दिख रहा है ये वाला, ये यहाँ पे ये है 30,000 का लाइन। तो जब ये ब्रेक होगा तब मैं आपसे कहूँगा कि आईटी में ब्रेकआउट आ चुका है। ये आखिरी मौका आपको बाइंग करने के लिए। यहाँ से अगर हम नीचे जाते हैं तो मुझे लगता है यहाँ से हम 26,300 या फिर जो हमारा पहला लो था वहाँ तक जा सकते हैं। निफ्टी रियलिटी की मैं अगर बात करूँ तो मुझे लगता है कि निफ्टी रियल एस्टेट में भी आपको थोड़ा सा एक मूवमेंट ज़्यादा लगेगा, थोड़ा सा कंसोलिडेशन ज़्यादा लगेगा, चौपी लगेगा थोड़ा, लेकिन रियल इस्टेट का सेक्टर ऐसे ही चलेगा। अभी के लिए अगर मैं बात करूँ तो मुझे ऐसा लगता है कि यहाँ पे ये देखिए, यहाँ पे अगर मैं इस तरह का ट्रेंड लाइन ड्रॉ करूँ तो मुझे लगता है कि फ़िलहाल ये उसी जोन में चल रहा है और ये उसी जोन में चलेगा जब तक यहाँ पे कहीं एक साइड इसका ब्रेकआउट नहीं आता। तो 500 के ऊपर जब तक ये नहीं जाता तब तक रियल एस्टेट में ब्रेकआउट नहीं आएगा। मैं कहूँगा कि काफ़ी ज़्यादा कंसोलिडेशन हुआ है, लेकिन जब ब्रेकआउट आएगा तो उतना ही बड़ा आपको टारगेट भी दिखेगा, ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन। केमिकल की बात करने के लिए मैंने यहाँ पे दीपक नाइट्राइट और, और दो स्टॉक को ऐड किया हुआ है। मुझे ऐसा लगता है कि केमिकल सेक्टर ब्रेकआउट देने की कोशिश कर रहा है। 2000 का काफ़ी स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है दीपक के लिए, अगर ये ब्रेक होता है तो ये 2300 तक चला जाएगा, जो इसने हाई लगाया था अप्रैल में। उसके बाद अगर मैं लक्ष्मी केमिकल की बात करूँ तो ये भी एक अच्छे खासे सपोर्ट पे आया था, वहाँ से ये बाउंस भी दे रहा है और वीकली 20 EMA को क्रॉस करने की कोशिश कर रहा है। 360 अगर तोड़ देता है तो ये चला जाएगा 400 पे। और बालाजी अमाइंस की अगर मैं बात करूँ तो आप देखोगे कि बालाजी अमाइंस ने भी अपने सपोर्ट से अपना जो जोन है वहीं से, जहाँ पे इसने बेस बनाया, बॉटम बनाया, वहीं से इसने बाउंस बैक दिया है और अभी के लिए ये कोशिश कर रहा है ऊपर जाने के लिए। तो ओवरऑल मेरा व्यू ये है कि केमिकल सेक्टर जो है वो ब्रेकआउट देने की कोशिश कर रहा है, जो यहाँ पे अगर ब्रेकआउट मिलता है तो आपको काफ़ी बड़े टारगेट मिलेंगे। तो अगर आपको निफ्टी आईटी और केमिकल में बाय करना है तो अभी आपके पास मौका है। ये तीन मेरे फेवरेट स्टॉक है, लेकिन उसके अलावा आईटी की अगर मैं बात करूँ तो विप्रो जो है वो मुझे काफ़ी ठीक लग रहा है वैल्यूएशन के हिसाब से। टेकेम मेरा फेवरेट है। और उसके अलावा अगर आपको लॉन्ग टर्म यानी 5-10 साल के लिए बाय करना है एसआईपी में, तो मेरा पर्सनल बाइंग है परसिस्टेंट, माइंडट्री और टेक महिंद्रा में और इन्फोसिस में।
दोस्तों अब बात करेंगे दो ऐसे स्टॉक के बारे में जिनकी कोई हिस्ट्री नहीं है बड़े बड़े कैंडल बनाने की। ये लो बीटा काउंटर है, इसमें ज़्यादा मूवमेंट नहीं आता है, लेकिन उसके बावजूद भी इसने रैली दिया हुआ है। इसमें एक और नाम मैं ऐड करूंगा, लेकिन अभी के लिए अगर आप देखेंगे तो एसबीआई में यहाँ पे ये जो लाइन मैंने ड्रॉ किया हुआ है, जस्ट अ मिनट, ये जो ऊपर का कैंडल आपको दिख रहा है दोस्तों, जो इसको मैं अभी जूम करता हूँ तो आप देखोगे यहाँ पे ये वाला जो कैंडल है ये ब्रेकआउट आया है 500 को, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि जो एसबीआई की हिस्ट्री है ये ब्रेकआउट के बाद दोबारा इसको रिटेस्ट करेगा। 525, 530, इनफैक्ट 535 पे भी अगर हम आते हैं तो मुझे लगता है आप वहाँ पे बाय कर सकते हैं फॉर टारगेट ऑफ 600, क्योंकि ये कंसोलिडेशन जो आप देख रहे हैं ये लगभग एक, एक नवंबर से लेके अभी तक है, 5 सितंबर, यानी इतना बड़ा जो टाइम फ्रेम है उसके बाद आपको टारगेट भी बड़े मिलेंगे लेकिन टाइम भी ज़्यादा मिलेगा। उसके बाद एक ऐसा स्टॉक है जिसके बारे में काफ़ी ज़्यादा जो काफ़ी ज़्यादा मैसेजेस आए थे, इसको हमने अवॉइड करने की एक ही वजह थी, ऐसा नहीं कि इसका चार्ट हमें हम चेक नहीं कर पा रहे थे, लेकिन इसके लिए आपको बहुत ही बड़ा पेशेंस चाहिए था, तो वो पेशेंस लोगों में नहीं है और इसलिए हमने इसको अवॉइड किया और we went to high beta counters. लेकिन अभी मुझे लगता है कि ये अगर 300 के नज़दीक आता है तो आप वहाँ पे बाय कर सकते हैं। It's a continuously bullish chart. और अगर आप देखोगे अभी के रिसेंट कैंडल्स, मैं सिर्फ कैंडल्स की बात कर रहा हूँ पिछले 3-4 कैंडल की, तो आईटीसी और अदानी के कैंडल में आपको सिमिलरिटी दिखेगी। सिर्फ फ़र्क ये है कि अदानी का जो आरएसआई है वो 85 88 पे चला गया, so it's a very very good chance to book for short term, जो एक डिप आ सकता है, लेकिन आईटीसी में वैसा नहीं है, it's steadily going up. तो 300 के नज़दीक आपको बाय करना है। टाटा पावर में बड़ा ब्रेकआउट अभी तक आया नहीं है, बट एक छोटा ब्रेकआउट आएगा अगर ये 250 को ब्रेक करेगा। तो यहाँ से अगर ये ऊपर जाता है तो ऊपर जो हाई आपको दिख रहा है वहाँ पे ये टच कर सकता है इसको 277 को या फिर 290 को, लेकिन अगर यहाँ पे ये ब्रेक कर रहा है तो इसका मतलब ये आपको यहाँ पे बाय करना चाहिए। मैक्स हेल्थ दोस्तों, मैक्स हेल्थ मैंने एसआईपी में दिया था जब मैंने पहला एसआईपी आपके साथ शेयर किया था, उसके बाद इसने काफ़ी बड़ा रैली दिया, लेकिन उसके बाद फिर से एक बहुत बड़ा कंसोलिडेशन भी हो गया। अभी के लिए मुझे ऐसा लगता है कि यहाँ पे मैक्स हेल्थ में आपको एक इन्वर्टेड हेड एंड शोल्डर का पैटर्न बनता हुआ दिखेगा, I am sorry head and shoulder का पैटर्न बनता हुआ दिखेगा। लेकिन आपको याद होगा कोई भी पैटर्न जब फेल हो जाता है तो जो रिवर्स रैली आता है वो बड़ा स्ट्रॉन्ग रैली होता है, जो हमने इन्फी में स्पॉट किया था और वहाँ से इन्फोसिस काफ़ी ज़्यादा भागा था। तो ये प्राइस था 1100 का और इन्फी चला गया था 1500 1400 पे। सेम आपको यहाँ पे मैक्स हेल्थ में होता हुआ दिखेगा। यहाँ पे ये पैटर्न जो है ये नीचे नहीं आया, ये ब्रेकडाउन नहीं हुआ, यहाँ से यहाँ से ये उल्टा जाके इस पहले शोल्डर के हाई को ब्रेक करने की कोशिश कर रहा है। अगर ये ब्रेक करता है तो मुझे लगता है यहाँ से इसके 30 टू 40 परसेंट के मिनिमम टारगेट होंगे, जो कि आपका फर्स्ट टारगेट होना चाहिए। एस्ट्रल की अगर मैं बात करूँ तो सेम बुलिश कैंडल आपको यहाँ पे भी दिखेगा और ये दोबारा अपना रैली भी दे रहा है और पिछले स्विंग हाई को इसने ब्रेक भी किया है। So it's on a fresh breakout, जो आपको बाय करना है तो आप बाय कर सकते हैं। टाटा इन्वेस्टमेंट में भी आपको सेम कैंडल दिखेगा। यहाँ पे अगर ये आज के हाई को ब्रेक करता है तो मुझे लगता है कि आप बाय कर सकते हैं। सेकंड बाय अगर आपको बाय करना है तो ये 1750 के नज़दीक आता है तो फिर आप बाय कर सकते हैं। मुझे लगता है यहाँ से 2000 तक के टारगेट आपको दिखेंगे। तीसरा लो बीटा काउंटर एसबीआई और आईटीसी के बाद आता है एक्साइड इंडस्ट्रीज।
एक साइड आपका बहुत ज़्यादा पेशेंस टेस्ट करेगा, लेकिन इसको मैं पर्सनली 150 पे बाय कर चुका हूँ और अभी तक मैंने इसे बुक नहीं किया क्योंकि मुझे लगता है 200 के ये नज़दीक जाएगा, 190 195 तक ये जाएगा और तब मैं इसे बुक करूँगा। ये आपका टारगेट होना चाहिए। कोई भी डिप अगर आता है तो आप बाय कर सकते हो, आपका बाइंग होगा 160 पे, स्टॉप लॉस होगा 150 का। इसमें से सारे स्टॉक में से सिर्फ नवनीत को छोड़ के मुझे लगता है बाकी सारे के सारे स्टॉक आप लॉन्ग टर्म के लिए भी होल्ड कर सकते हो। लेकिन याद रहिए लॉन्ग टर्म के लिए आपका टाइम ज़्यादा होगा, आपको एसआईपी के तौर पे इसको बाय करना होगा और बड़े टारगेट के लिए आपका पेशेंस भी बड़ा होना चाहिए। आपको बेयर मार्केट में इसको बाय करना होगा अगर आपका लॉन्ग टर्म का व्यू है तो। शॉर्ट टर्म के लिए आपको डिसाइड करना होगा, आपको बुक करने के बाद रिग्रेट नहीं होना चाहिए। निफ्टी और बैंक निफ्टी का व्यू मैंने आपको दे दिया। ओवरऑल ट्रेंड जो है वो काफ़ी बुलिश है, लेकिन मुझे लगता है कंसोलिडेशन फॉलो होगा, थोड़ा सा डीप आएगा क्योंकि कैंडल बॉलिंजर बैंड के बाहर है। बॉलिंजर बैंड क्या होता है, ये किस तरह से काम करता है, किस तरह से ट्रेडिंग के लिए हेल्प करता है, ये सब आपको लेसन नंबर टेन में मिलेगा। बिलीव मी, ये सारे के सारे वीडियोस मैंने सिंप्लीफाइड करके एग्जाम्पल strategies के साथ आपके सामने रखे। मर्जी आपके दोस्तों, चैनल को बहुत ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you so much guys and thank you for your time.